ये क्वेश्चन GATE 1 3 के अंदर टू मार्क्स के लिए पूछा गया था और यहाँ पर एक क्वेश्चन के अंदर बहुत सिंपल से क्लियर कर रखा है इसने कि जो ये लाइंस है, ये लाइंस को भी आप यूँ कनेक्ट कर सकते हैं। इनके अंदर जो कनेक्शन है वो प्रोग्रामेबल है, वो आप कनेक्ट कर देंगे। लेकिन ये ऊपर वर्ड लाइंस है, आपको पता है ये एड्रेस लाइंस है जो कन्वर्ट कर रही है रोम के साथ, और रोम अपने आप इसको कन्वर्ट करके आगे भेज देगा वापस फिर से। आपको पता होना चाहिए कि एड्रेस लाइंस वर्ड लाइंस कैसे काम करती है। ये जो एड्रेस लाइन होती है वो एज ए इनपुट पे काम करती है। रोम के अंदर आपको पता है कि जो सबसे पहले होता है वो होता है डिकोडर, और फिर होते हैं उसमें और गेट। आपको पता है कि जो डिकोडर के इनपुट होते हैं वो क्या कहलाते हैं, एड्रेस लाइंस। और जो रोम के आउटपुट होते हैं, मतलब यानी कि जो और गेट के आउटपुट होते हैं वो कहलाते हैं डेटा लाइंस, और इनको हम प्रोग्राम कर देते हैं। तो वही कहानी कि यहाँ पर ये एड्रेस लाइंस को मिल चुकी है और इसको ये डेटा लाइंस में कन्वर्ट कर देता है या वर्ड लाइंस में कन्वर्ट कर देता है। तो ये वर्ड लाइंस फिर से इसके पास पहुँच जाएगी। कब पहुँचेगी? क्लॉक के बाद। हर क्लॉक के बाद ये नई वाली वर्ड लाइंस के पास पहुँच जाएगी। उस वर्ड लाइंस के अकॉर्डिंग वापस नई एड्रेस लाइन बनेगी जो रोम तक पहुँचेगी। इस एड्रेस लाइन के अकॉर्डिंग रोम अपना एक नया वर्ड लाइन बनाएगा। ये रोम किस तरह से किस एड्रेस को किस वर्ड लाइन में कन्वर्ट कर रहा है उसके लिए इसने दे रखा है यहाँ पर एक टेबल कि ये ये एड्रेस लाइन्स होती मिलती है रोम को, तो ये डेटा लाइन्स में कन्वर्ट कर देता है। तो जो रोम के कंटेंट है, partial table of content of ROM is given as follows. तो यानी इस रोम के अंदर हम बात करें तो एड्रेस लाइंस के अकॉर्डिंग जो जो भी एड्रेस आ रहा है उसके अकॉर्डिंग जो ये डेटा लाइंस कन्वर्ट करता है, या इसको अपन बोल सकते हैं वर्ड लाइंस जो कन्वर्ट करता है, वो सीधा वर्ड लाइंस वापस अगली क्लॉक के बाद नई करंट चेंज हो जाती है। वो चेंज होने के बाद फिर से इसको एड्रेस को सेट कर देती है और वो एड्रेस वापस आपको क्या बना देता है, फिर से रोम। हालांकि जो एक क्लॉक दे रखा था वो उन्होंने यहाँ पे दे रखा है इस वाली जगह पे, जहाँ फ्लिप फ्लॉप की जगह पे जो उसको कन्वर्ट कर रहा है, एड्रेस लाइन में कन्वर्ट करके दे रहा है। तो आप ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो नया वर्ड लाइन्स बनती है वो वर्ड लाइन्स कनेक्ट हो जाती है इसके साथ, और फिर यहाँ से कब चेंज होगा, ये कनेक्टेड है सारे वायर, तो इस क्लॉक के साथ ये सब कुछ ऑपरेट हो रहा है। जैसे क्लॉक मिलेगी ये नया एड्रेस के पास पहुंचेगा, जैसे इसके पास नया एड्रेस आएगा इसके हिसाब से नया वर्ड बना देगा इस पर, और पूरी लाइन में वन वर्ड बन जाएगा और ये वर्ड यहाँ तैयार रहेगा। अब इस वर्ड के अकॉर्डिंग नया एड्रेस बनना चाहिए, कब बनेगा, आप जब क्लॉक देंगे तब। तो कहानी कुछ इस तरह से है कि किसी टाइम पे क्लॉक के टाइम टी वन पे, यानी अभी तक क्लॉक अभी आने बाकी है, इस टी वन टाइम तक जो यहाँ वर्ड लाइन्स है वो उसका जो कंटेंट है वो कितना है, zero one one zero, zero one one zero है यहाँ पे। तो यहाँ पर उस टाइम पे क्या दे रखा है, जीरो वन वन जीरो, तो यानी कि जीरो वन वन जीरो दे रखा है। जैसे आपको पता है कि अब जीरो वन वन जीरो यहाँ तैयार है, जैसे ही क्लॉक आएगी ये क्लॉक इसके अकॉर्डिंग एड्रेस बना के बाहर भेज देगी। अब मुझे बताइए कि जो जीरो वन वन जीरो का एड्रेस है जो इस रोम को मिलेगा वो कितना मिलेगा, तो जीरो वन वन जीरो होता क्या है, सिक्स। तो सिक्स के अकॉर्डिंग ये इसको न्यूमेरिकल ले रखा है, इसने जो टेबल दे रखी है वो न्यूमेरिकल में दे रखी है, अदरवाइज आप समझ सकते हैं कि ये बाइनरी के अंदर भी ले सकता है। लेकिन अगर आप इसको इसने जो दे रखा है यहाँ पे बी सी डी के अंदर दे रखा है या बी, आ, जो डेसिमल में दे रखा है उस डेसिमल को आपको रिप्रेजेंट करना है जीरो वन वन जीरो, तो ये सिक्स है। अब जो सिक्स इसके पास एड्रेस आ रहा है उसके अकॉर्डिंग रोम क्या निकालेगा यहाँ पे आउटपुट, वो निकालेगा वन जीरो वन जीरो, तो one zero one zero word lines पे पहुंच जाएगा। अब ये one zero one zero word lines पे यहाँ हमेशा रहेगा क्योंकि अपने को क्लॉक तो मिल चुकी है, क्लॉक मिलने के बाद ही इसने वन जीरो वन जीरो बनाया यहाँ पे। अब आपको पता है टी टू के बाद इसने पूछा है, टी टू से पहले तो एक क्लॉक और आने वाली है, यहाँ पर एक क्लॉक पे तो इसने बना दिया इसको वापस नया क्या वन जीरो वन जीरो, लेकिन वन जीरो वन जीरो के बाद भी एक नई क्लॉक आने वाली है। तो वन जीरो वन जीरो जैसे नई क्लॉक आएगी, ये सॉरी टी टू से पहले एक और क्लॉक आएगी, तो जैसे ये क्लॉक आती है इस वन जीरो वन जीरो का आउटपुट ये यहाँ पे पहुँचा देता है और इसको रोम क्या पड़ेगा, वन जीरो वन जीरो को रोम पड़ेगा वन ट्रिपल जीरो, तो ये वन ट्रिपल जीरो बना के यहाँ वर्ड्स तक पहुँचा देगा। और जैसे ही क्लॉक बना देगा उसके बाद टी टू टाइम पे आपसे पूछा गया कि यहाँ पर क्या नजर आ रहा होगा, तो क्या नजर आ रहा होगा, जो ये वन ट्रिपल जीरो है, तो वन ट्रिपल जीरो। आप बोलें कि अगली क्लॉक आती उसके बाद क्या होगा, तो अगली क्लॉक के बाद मेरे को पता है कि जो वन ट्रिपल जीरो है इसका मतलब एट और एट का जो आंसर है वन जीरो डबल वन, जैसे क्लॉक आएगी वो आपको यहाँ पे वर्ड लाइन्स पे क्या पहुँचा देगा वन जीरो डबल वन। तो बड़े ध्यान से समझिए वन बाई वन, मैं आपको फिर से समझाता हूँ कि कैसे कहानी शुरू हुई। आपको पता है रोम की यहाँ पर जो एड्रेस लाइन है वो आती तो ऑब्वियसली बाइनरी में है, लेकिन उसका जो डेसिमल इक्विवेलेंट यहाँ पे दे रखा है और उसकी टेबल दे रखी है कि अगर एड्रेस ये लाइन है तो ये रोम उस एड्रेस के हिसाब से डेटा लाइन्स क्या कन्वर्ट करता है यहाँ पे, और जो डेटा लाइन है बस वो कनेक्टेड है आपके पास, वो उसको मिल जाएगी। फिर जैसे क्लॉक आएगी यहाँ से निकलेगी वो एड्रेस लाइन्स और उस एड्रेस को तुरंत पढ़ के रोम क्या बना देगा, डेटा लाइन्स बना देगा और इन डेटा लाइन्स में वर्ड लाइन्स के यहाँ पहुँच जाएगी वो सारे डेटा लाइन्स, जो भी नया डेटा होगा वो पहुँच जाएगा। अब वो वापस डेटा कब चेंज होगा, जब नई क्लॉक आएगी। तो यहाँ की क्वेश्चन है शुरुआत की थी टी वन से, टी वन पे कितना देर का है जीरो वन वन जीरो, तो उसने कहा कि भाई यहाँ पर जो हमने ले रखा है सबसे पहले स्टार्टिंग में वो क्या है zero one one zero, word line यहाँ पे तैयार है। अब टी वन की थोड़ी सी देर बाद पहली क्लॉक आती है तो जीरो वन वन जीरो यहाँ रोम के यहाँ पहुँच जाता है। रोम का क्या काम है, रोम का काम है एड्रेस जैसे आएगा उसको पढ़कर उसके हिसाब से वर्ड लाइन्स में यानी डेटा लाइन्स में कन्वर्ट कर देना। तो यहाँ पे जैसे एड्रेस आया जीरो वन वन जीरो, उसका यानी कि हम बात करें यहाँ पे हम टेबल में देखें उसका मतलब होता है सिक्स, सिक्स के अकॉर्डिंग क्या निकालने वाला है इसको वन जीरो वन जीरो, तो यहाँ पर ये वर्ड क्या निकाल देगा यहाँ पे one zero one zero, one zero one zero निकल के इसको, ये तो कनेक्टेड है सीधा, उसको क्लॉक की वेट ही नहीं करनी, ये वन जीरो वन जीरो यहाँ पहुँच जाएगा सीधा वर्ड लाइन्स पे और ये वन जीरो वन जीरो फिक्स हो जाएगा, यानी कि आपके यहाँ पे क्या फिक्स हो जाएगा वन जीरो वन जीरो और यहाँ पे तैयार खड़ा है। तो यानी एक क्लॉक के बाद तो काम हो चुका है। अब आपको पता है टी टू से पहले एक और क्लॉक आ गई, यानी टी टू से पहले दो क्लॉक आ रही है, एक नहीं, एक क्लॉक पे तो आंसर आ गया, अब दूसरी क्लॉक भी आ गई टी टू से पहले, तो दूसरी क्लॉक आएगी वो इस वन जीरो वन जीरो को भी आगे निकाल देगी और रोम उस वन जीरो वन जीरो के अकॉर्डिंग यानी टेन के अकॉर्डिंग आंसर पड़ेगा वन ट्रिपल जीरो और इस वन ट्रिपल जीरो को यहाँ पे वर्ड लाइन से पहुँचा देगा और वो वर्ड लाइन्स पे यहाँ क्या मिल रहा होगा उस टाइम में वन ट्रिपल जीरो। तो टी टू टाइम पे यानी कि दो क्लॉक हो जाने के बाद जो वर्ड लाइन्स में तो आपको दिख रहा होगा वो क्या दिख रहा होगा वन ट्रिपल जीरो ओनली।
अब आप अगर तीसरी क्लॉक लेते तो कहानी ऐसी चलती रहती आगे। पर आपको सिर्फ क्या पूछा है इसने कि टी टू पे क्या दिख रहा होगा, तो टी टू पे दिख रहा होगा one triple zero. C is the right answer. तो ये होपफुली आपको समझ में आएगा। ये जो इसका आंसर है यहाँ पे इसने जो सिंपल समझाया, मैंने आपको पूरा डिटेल में समझा दिया कि इसका जो आंसर होना चाहिए वो क्या आएगा, सी। So thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.